सभी को जैमसी की मित्रों मैं मोनिका विश्वास को बढ़ाने के चार अचूक उपाए लूका 17 के 5 में तब प्रेरितों ने प्रभू से कहा हमारा विश्वास बढ़ा परमेश्वर के लिए बढ़ा और सामर्थी काम करने के लिए हमें विश्वास की जरूरत है जैसे इबरानियों की पत्री 11 अध्याय में लोगों ने किया हमारा उद्धार विश्वास से हुआ है और विश्वास से ही हमने प्रभू येश्वमसी को अपना उद्धार करता करके ग्रहन किया है क्योंकि हम रूप को देखकर नहीं पर विश्वास से चलते हैं हमें किस बात पर विश्वास होना चाहिए? हमें परमेश्वर के वाईदों पर विश्वास होना चाहिए कि परमेश्वर ने मेरे लिए बहतर और सर्वोत्तम आशिशें रख छोड़ी हैं। और निश्चे उसकी करुणा और भलाई जीवन भर मेरे संग-संग बनी रहेंगी। क्या पूरा विश्वास करना अतियावशक है? हाँ, क्योंकि बिना विश्वास के परमेश्वर को प्रसन्न करना अन होना है। परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है और अपने खोजने वाले को प्रतिफल अवश्वे देता है। विश्वास क्या है? अब विश्वास आशा की हुई वस्तों का निश्चे और अंदेखी वस्तों का प्रमान है। बाइबिल में माहान विश्वास करने वालों के कुछ उधारन देखते हैं। नुह ने वारिश नहीं देखा था, फिर भी विश्वास करके बड़ा जहाज बनाया। अबराहम प्रभु की आग्या पाकर उस देश को निकल गया जहां नहीं जानता था। युसुप नहीं जानता था कि कभी उस सजा की कैद से आजाद भी होगा, कि नहीं उसने जो कभी किया ही नहीं है। पवित्र रहा और विश्वास योग गिर रहा। मूसा फिरोह का पुत्र कहलाने से इनकार कर दिया और सारी संपत्ति को ठुकरा दिया। विश्वास से ही उसने भीड बक्रियां चराना और दुख सहना ज्यादा मुनासिप समझा। यहुशु विश्वास से यर्विहो की दिवार को गिरा पाया। रहाव विश्वास से इब्री लोगों को छिपा पाई। गिदोन विश्वास से तीन सो लोगों के द्वारा एक लाग पैतिस हजार को हरा दिया दाउद विश्वास से एक पत्थर की मदद से गोलियात को मार गिराया एलिया ने प्रात्ना की और साड़े तीन वर्ष तक बारिश रुख गई प्रिय मित्रों ये सब कुछ विश्वास के कारण हुआ विश्वास की रुकावटे जब आपको लगता है कि कुछ नुकसान होगा जब आपको लगता है या तरकसंगत नहीं है जब परिवार और मित्रों का दवाव होता है जब विश्वास के कारण आपको कश्ट उठाना पड़ता है कैसे आप विश्वास को बढ़ा सकते हैं पहली बात परमेश्वर के वचनों को सुन कर विश्वास सुनने से और सुनना परमेश्वर के वचन से होता है आप स्वयम बाइबल पढ़कर या सुनकर अपने विश्वास को बढ़ा सकते हैं आजकल तो मोबाइल में, यूटूब में अनेक प्रकार के ऐसे एप उपलब्द हैं जिन पर आडियो में प्रभू के संदेश सुन सकते हैं चाहे वो हिंदी में हो या अंग्रेजी में उपलब्द हैं आप उने सुनकर परमेशुर के वचन में अपना विश्वास बढ़ा सकते हैं ऐसा ही एक पॉडकास्ट है जिसे गूगल में आप सर्च करके मेरे द्वारा बोले गए संदेश को भी सुन सकते हैं इन पर क्लिक करके आप संदेशों को सुन सकते हैं और अपने विश्वास को बढ़ा सकते हैं दूसरी बात बीते समय में परमेशुर की द्वारा किये गए आश्चरे कर्म को इसमरण करने से दाउद ने गोलियात को मारने से पहले ऐसा ही किया उसने याद किया कि कैसे परमेश्यों ने उसके द्वारा शेर और भालू को मारा था दाउद एक चरवाहा था लेकिन बच्पन से ही परमेश्यों की आराधना करता था और उनके लिए गीतों को लिखता था परमेश्य ने दाउद के हातों से बड़े बड़े अद्बुत कामों को करवाया था जैसे शेरों को, भालू को मारना एक बार जब दाउद के भाई जो राजा के पास सैनिक का काम करते थे उनसे मिलने गया तो क्या देखा कि राजा और उसके सारे शैनिक एक आविश्वासी सेना से डर रहे हैं और एक दानव रूपी गोलियाद उन्हें ललकार रहा है तब दाउद ने राजा शाउल को बताया और अपने पुराने दिनों को स्मरण किया कि किस तरह से परमेश्वन ने उसके हातों बड़े शेर और भालू को मार दिया है इसलिए उसका विश्वास बढ़ा और वहाए एक चिकने छोटे पत्थर से ही उस बड़े दानव रूपी शत्रु को एक गोफन के द्वारा मार किराया यदि आप आज ऐसी समस्या का सामना कर रहें तो ऐसे समय में अपने बीते समय को परमेश्वर की द्वारा किये गए कारियों को इसमरण करें और देखें कि किस तरह आपका विश्वास बढ़ता है यदि परमेश्वर बीते समय में बड़े-बड़े काम कर सकता है, तो वो आज भी कर सकता है तीसरी बात, जो आप पहले से जानते हैं, उन्हें बातों में प्रभु के आज्याकारी रहें जो थोड़े से थोड़े में विश्वास योगी रहता है, वहाँ अधिक में भी विश्वास योगी रहेगा देखे जिस तरहा हमें मोटर साइकल में रात के समय बहुत दूर तक की अर्थात एक या दो किलो मीटर तक की रोशनी नहीं दिखाई देती उसकी हेडलाइट से कीवल कुछ मीटर की ही रोशनी दिखाई देती है और उसका पीछा करते हुए हम एक शहर से दूसरे शहर तक चले जाते हैं उसी प्रकार परमेश्वर हमसे चाहते हैं कि जो बाइबल में आप पहले से जानते हैं उसका अनुसरन करें फिर परमेश्वर की एक्षा अपने आप स्वता ही मालुम करते चले जाएंगे सभी पूशते हैं परमेश्वर की एक्षा मेरे जीवन के लिए क्या है यदि ये जिस दिन मालुम हो जाएगा उसी दिन से मैं विश्वास में बढ़ जाऊंगा और ये करूंगा या वो करूंगा तो प्रभो की एक्षा तो बाइबल में पहले से ही लिखी है पवित्र बनो क्योंकि मैं पवित्र हूँ प्रार्त ना करो दस्वांश दो सू समचार सुनाव इत्यादी पहले जो आग्या दी गई है वो पूरा करेंगे तो आगे की एक्षा और स्पष्ठ हो जाएगी चौथी बात प्रती दिन परमेश्व से बड़ी बातों को मांगे योहना सोला के चौबिस में आब तक तुमने मेरे नाम से कुछ नहीं मांगा मांगो तो पाओगे ताकि तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए प्रती दिन प्रार्तना का समय निश्चित करें मेरी सला है सुभा का समय बहुत बहतर होगा किसी ने कहा है यदि सुभा सुभा आप परमेश्व के चहरे को निहारना सीच चाएंगे तो पूरा दिन आपके लिए बां की सभी चहरे छोटे नजर आएंगे अर्थार किसी भी समस्या में आपको फसना नहीं पड़ेगा किसी से डरना नहीं पड़ेगा जिस प्रकार राजा दाउत कहने लगा जिस समय मुझे डर लगेगा मैं तुछ पर भरोसा रखूँगा प्रियमित्रों विश्वास करती हूँ आज का या संदेश